तो और मेरे भाई लोग कैसे हो आप सब मैं आ गया हूँ आप इस एक और न्य वीडियो लेके और आज किस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा भाई आप कांकुरर्ट कैसे पहुंच सकते हो वह भी बहुत कम दिनों में तो इसी टॉपिक पर मैं आज वीडियो बनाए ह ग्लाइ तो थब इस पहले हैं आप लोग को मैं दिखा दो कि भई मैं खुद ठाऊंगे नहीं योंकि मैं खुद प्लेयर रहोँगा करें, नु आप अनु आप को थोड़ा बहुत experience है और वही experience में आप लोग के साँ share कर रहूं भई कि concurrent कैसे पहुंचते हैं तो वीडियो को पूरा देखते रहा ना भई आप लोग को समझ में आ दाएगा कि concurrent कैसे पहुंचते हैं और आप लोग की मेरे supporter हो भई और आप लोग को भी सौख होता है मेरे को पाता है पहुत बंदे कमेंट करते हैं कि concurrent कैसे पहुंचते हो भई तो उसलिए मैं वीडियो बना दिया भई कि concurrent कैसे पहुंचते हैं और ये वीडियो देखके भई आप easily concurrent पहुंच जोगे कोई जाता दिक्कत वाली बात नहीं रहती भई तो concurrent पहुंचने के लिए सबसे पहले भई आप लोग को अपना rank चेक करने आना चाहिए कि आप कौन से rank पहुंच पहुंच करने के लिए सबसे पहले आपको जहां पर मार्क क्या हूं वहां पर आपको क्लिक करना है तो वहां पर जैसी आप क्लिक करोगे एक बैना type open हो जाएग तो जिसमें आप रैंक पुस्ट कर रहे हो जैसे मैं अभी डूओ में क्यों हो तो मैं डूओ सेलेक्ट कर लेता हूं तो डूओ सेलेक्ट करने के बाद भाद मेरा रैंक दिखाने लगेगा यहां पर देख सकते हो मेरा रैंक अभी 603 है और सुबह को भाई मेरा रैंक चल रहा तो भाई आपको कॉंकुरर इसले मिल जाएगा एस में पहुचने के बाद तो आपको भाई टॉप 500 में जाना पड़ेगा इसके लिए कॉंकुरर चाहिए तो तो उसके लिए आपको यहां पर राइट साइट में देख सकते हो मैं मार्क गया हूं तो उस पॉइंट को पॉइंट बढ़ते जाएगा जैसे मेरा भी 4557 पॉइंट है तो जैसे जैसे मैं इस पॉइंट को बढ़ाते जाओंगा भई तो यह मैं रेंग जो दीख रहे है न वो कम होते जाएगा और एक टाइम ऐसा आएगा भई जब मैं टॉप 500 के टॉप 100 में भी पहुच जाओंग तो इसको कैसे बढ़ाते हैं वो भी मैं दिखा देता हूँ आपको तो भाई जैसे यह आपका PUBG Lite का गेम इंड होता है तो कुछ इस प्रकार का स्क्रीन में बन के आता है तो यहां पे आप देख पा रहे हो भाई टोटार रेटिंग प्लस 30 करके डिखा हुआ है तो वो कहां पर जूड़ता है आपको पता है जो प्लस 30 करके है ना वो कहां पर जूड़ेगा जैसे मैं एक गेम खिला तो उसमें मेरा यह प्लस 30 हुआ तो वो जूड़ेगा भाई यह 4557 पॉइंट दीख रहा है ना उस पर जाकि यह प्लस 30 जूड़ जाएगा मतलब जैसी आप गेम ज इतना जल्दी कम होते जाएगा तो सायद आपको कुछ समाज में आ गया होगा और कुछ भी डाउट हो तो मेरे को पूछ सकते हो आप अब कई बंदों को तो भाई यह चीज पता है लेकिन कई बंदों को नहीं पता है यह चीज की कैसे अपना रैंक चेक करते हैं तो इसको बताने के लिए यह मैं पूरा डीटेल से वीडियो बना दिया अब में टॉपिक अपना यह है भाई कि कांकुरार पूस कैसे करें अब हमें सब प्लस कैसे करें इस चीज को जानना बहुत जोड़ी है तो चलिए वो भी मैं आप लोग को बता देता हूं तो भाई कांकुरार टिप्स यह है भाई कि आपको सबसे पहले डिसाइड करना आना चाहिए कि आपको उतरना कहा है जैसे कि यह मैप देख पार हो भाई तो इसमें प्लेन जा रहा है वेस्टा से वेर हाउस के और तो भाई यहां पे जितने भी हॉट डॉप है जैसे ओल्ड वेसिन, थर्डी, इस्ट पोर्ड और वेर हाउस तो ऐसे जगहां पे नहीं उतरना है जहां से प्लेन जा रहा हो क्योंकि भाई जहां से प्लेन जाता रहता है वहीं पे बंदे अकसर उतरते हैं जहां से प्लेन जाते रहता है और वहीं पे अगर आप उतरोगे तो भाई हो सकते है कि आपके प से थोठाव दूर उतरने जैसे आप उतर सकते वाई फैक्टरी चesarट है और जंकियार्ड है और पैलेट पलाजा है तो मतलड़ प्लें से थोठाव दूर उतरने है तो पहला तीप से आपको समझ में आ और प्लेन से दूर उतरने का फायदा यह रहेगा आपको अच्छा सा लूट मिलेगा जिससे आपके पास अच्छा सा गन रहेगा तभी आप बंदों से अच्छे से फाइट लेप होगे अगर आप हाउट ड्रॉप पे उतरोगे तो भाई हो सकते आपको बीना गन कही मरना जिसके साथ अक्सर आप चिकन डिना निकाल लेते हो तो ऐसे बंदों के साथ ही आपको खेलना है क्योंकि जितना जाता आप चिकन डिना निकालोगे उतना जल्दी आपका रैंक कम होते जाएगा मतलब जल्दी से आप टॉप फाइब अंड़र पहुच जोगे तो यही से यह है आपको सर्वाइब करना आना जाहिए क्योंकि सर्वाइब की जstillता प्लस भाइब एसे आप गोड़ा ने नायी भी निकालते लेकिन आर्ब इसजाद़ आते हो तो भी आपका बहुत ज्यादा प्लस होता है तो आपको हर गेम में कोशिश करना भाई कि आप हमेशा टॉप 10 के अंदर ही पहुच जाओ क्योंकि टॉप 10 के अंदर पहुचने पर प्लस अच्छा होता है और उससे पहले आप मर जाओगे तो भाई हो सकता है आपका माहिनास भी हो जाए तो हमेशा कोशिश करना भाई कि आपक यह क्योंकि बैए कई बंदे क्या करते हैं कि जैसी एक गन मिला और बंदे का फाइरिंग साउंड तो उधर रस करने चले जाते हैं अकेले ही तो यह चीज़ आपको नहीं करना भाई जब आपके पास अच्छा सा लूट हो जाना तभी बंदों के उपद रस करना है और अकेले यह चाहिंगाएं तो रहा है और मैं अपना बताऊं तो भी जैसे मैं dział यह ठीमन तेक पहुँचना है तो मैं एकडम अंधा रस करता था जहां पर पंदा दीखता था वहांपी रस कर देता तो यह चीज आप कर सकते हो आप भी तो इससे भई आपका हमेशा प्लस ही होगा माइनस कभी नहीं होगा जितना ज्यादा आप छुपके खेलोगे भाई उतना ज्यादा टाइम तक आप गेम में सर्वाइब करोगे और उससे आपका प्लस होगा तो यह चीज आपको समझ में आ गया होगा तीसरा टीप्स भी अब बढ़ते भाई चौंते नंबर के टीप्स प्योर तो चौंते नंब बंदों को एकदम एजली कम समय पर ही मार देते हैं और ऐसे गना आपके पास रहेगा तो भाई बंदों को आप एकदम एजली मार सकते हो तो हमेशा ड्रॉप लूटने के कोशिज करना चाहिए और ड्रॉप के पास भी आपको अकेले नहीं जाना है गाड़ी लेके आपने टीमेट के साथ जाने है ताकि कोई बंदा भाई ड्रॉप पहले से लूट ली हो या फिर ड्रॉप के पास कोई बंदा हो तो आप वहां से गाड़ी से एकदम एजली जल्दी से निकल फो या फिर अगर फाइट लेना तो भाई आपका टीमेट भी आपके साथ रहेगा तो को थोड़ा मदद में लगा ठीक है तो चौंधा टीप सभी आपको साथ समझ में आ गया होगा बढ़ते हैं पांचवा नंबर के टीप स्क्यों तो पांचवा नंबर के टीप से सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट चीज़ है रेंग पूस के टाइम अक्सर बंदे घबरा जात तो यह चीज़ आपके अंदर बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए घबराहाट रहें पूस के टाइम क्योंकि जितना ज्यादा आप टरोगे ना उतना जल्दी आपको बंदे मार के चले जाएंगे यह चीज़ हमेसा याद रफना तो आपके अंदर हमेसा कॉन्फिडेंस होन तो आप भाई कोई भी बंदा सामने आ जाएगा आपके तो भाई आप उसको इजली मार दोगे तो भाई हमेसा यही सोच के चलना है कि आप ही सबसे बड़े पीरो आपको कोई मार ही नहीं सकता ऐसे टाइप सोच लेके खेलना है गेम रेंग पूसके टाइम ताकि कोई भी अगर आप फॉलो करते हो ना भाई तो भाई आपको कॉरा पहुंचने से कोई रोक ही नहीं सकता भाई कोई ने रोक सकता पस आपको हमेशा कॉन पीटेंस के साथ खेलने हम वी जीदेंगे हर मैच से करके जितना ज्यादा चिकन डिनर निकालने कोशिच करोगे बही जितना प्लस होगा और जितना ज्यादा प्लस होगा न उतना जल्दी आपका रैंक क्या होगा रैंक कम होगा जिससे आप टॉप 500 में पहुंच जोगे तो भाई मैं उमीद करता हूं कि आप भी पहुंच जोगे इस ट्रीप्स को जानने के बाद और थोड़ा सा भी आपको डाउट हो भाई किसी भी जगा तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हूं मैं हर कमेंट का रिप्लाइद हूंगा यह मेरा प्रामिस है तो भाई आप जरूर से जरूर कमेंट करके बताना अगर आपको यह वीडियो समझे में आया हो तो भी बताना और आपको कोई डाउट हो तो भी बताना भी तो यही था भाई कॉंकरर पहुचने का कुछ टिप्स है तो इससे आपको थोड़ा भी हेल्प हुआ भाई तो एक लाइक कर देना है और मेरा भाई तबियत खराब है और को रोना हो गया भाई मेरे को सहीं बता हूं तो मजाग निकर रहा तो भाई फिर भी मैं आप लोग के लिए वीडियो बना रहा हूं तो भाई एक लाइक तो कर दो यार भाई कसम से बहुत मेनत लगा है और यह वीडियो बनाने में मैं तो बोल भी नहीं पा रहा हूं भाई मैरा तबियत इतना ज्यादा कराब है फिर में यह वीडियो बना दिया आप लोग के लिए तो यही था भाई आज का वीडियो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई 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 जहीं वन्दे मात्रम